गोल्ड की चमक लगातार बढ़ती ज़ा रही है और दिवाली के मौके पर आज देश में सोना प्रती 10 गराम 81,000 रुपई के पार चुला गया है। अमेरिका में महंगाई दर के आंकडों के इंतजार ने इसकी चमक में और ज़ादा इजाफा किया है। सबसे पहले हम लोग बात करें तो आज देश भर में इसकी चमक भी बढ़ गई है और ये एक लाख रुपई के पार बना हुआ है। चलिए अब जानते हैं देश के बड़े शहरों में गोल्ड औं सिल्वर का क्या कुछ प्राइस है। और इसी बीच अगर हम लोग चांदी देखे तो चांदी एक लाख सो रुपई प्रती किलोग्राम पर बनी हुई है। चलिए अब जानते हैं कि सोनी और चांदी की कीमतों में बढ़ोतरी क्यों हो रही है। तो चांदी में जारी तेजी का मुख कारण इंडस्ट्रिल डिमांड है। इसके अलावा गहने और चांदी के बढ़तों की डिमांड बढ़ने के कारण भी तेजी आई है। असके लावा त्योहारी और शादी विवाह के मौसम में बढ़ती डिमान के चलते बीन की चमक बढ़ गई है। देश भर में सोने की कीमते कई फैक्टर्स के उपर डिपेंड करती है। जिन में अंतराष्टर बजार में सोने की स्थिती और करन से एक्स्चेंज रेट शामिल है। वैश्विक बजार में जब सोने की कीमतों में उच्छाल आता है तो इसका असर भारती बजार पर भी पड़ता है। भारत में फैस्टिवल डिमांड से गोल्ड को तो सपोर्ट मिल ही रहा है। दिवाली की बात करें तो दिवाली के मौके पर देश भर में सोना 81,000 रुपए के बार चला गया है। और इस बीच अगर चांदी की बात करें तो चांदी भी एक लाख रूपए के लेवल को पार कर चुकी है। वीडियो में इतना ही जानकारी आपको कैसी लगें कॉमेंट करके जरूर बताएं। फेस्बुक पेश को लाइक करें अगर यूट्यूब पर दोएक हरें तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।